Hello guys, good morning, welcome to 7 AM episode. चलिए बात करते हैं SALAAR के बारे में। क्या चल रहा है यार? Promotion है, कंफ्यूजन है, Postponed वाकई में हो रहा है, क्या हो रहा है कुछ भी पता नहीं चल रहा है। देखो यहाँ पे दो तरह की बातें होती हैं। पहली बात तो ये, अगर हम ऑफिशियल तरीके से जाएंगे जहां पे हमें ऑफिशियल अपडेट मिलती है, होम्बाले फिल्म्स की तरफ से मिलती है, SALAAR the saga की तरफ से मिलती है, Instagram पे SALAAR the saga की तरफ से मिलती है, या फिर मतलब कोई डार्लिंग प्रभास की उनकी Instagram अकाउंट पे, फेसबुक पे, मतलब कास्ट और क्रू इन लोगों के कोई ऑफिशियल अकाउंट से हमें देखने को मिलती है। लेकिन अगर हम उन लोगों को फॉलो करें ऑफिशियल तरीके का, होम्बाले फिल्म्स हो गया, SALAAR the saga हो गया, इनको फॉलो करें तो भाई ऑफिशियल तरीके से कुछ भी पता नहीं चला है। ऑफिशियल तरीके से अगर लास्ट अपडेट हम देखेंगे तो वो है ट्रेलर कमिंग सून, जो कि होम्बाले फिल्म्स की यूट्यूब चैनल के शॉर्ट सेक्शन में हमें देखने को मिलता है। वो है उनकी लास्ट मूवमेंट, जो कि एकदम से दो महीने तक वो लोग चुप बैठे रहे, म्यूट रहे और लास्ट में एक शॉर्ट वीडियो छोड़ दिए जहां पे लिखा था कि ट्रेलर कमिंग सून, और वो अभी तक डिलीट नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है। ओके, आरसीबी की अगर हम देखेंगे, है ना, आरसीबी को अगर हम देखेंगे जो कि होम्बाले फिल्म्स इसको मतलब जो होता है, तो वहां पे SALAAR the saga मतलब SALAAR मूवी का रिलीज डेट अभी भी सितंबर 28 बता रहा है। अगर हम फैंडेगो को देखेंगे तो अभी भी टिकट सोल्ड आउट हो रहे हैं, वो रिफंड वगैरह का कोई अपडेट नहीं आ रहा है। ओके, अगर हम दुनिया की सुने, दुनिया की सुने, दुनिया की मतलब कोई वायरल नहीं, तरण आदर्श जैसे लोग इसको मेंशन कर चुके हैं, कई सारी फिल्में प्रीपोन्ड होकर के आगे आ चुकी है। अगर ये, ये सारी चीज को फॉलो करे तो भाई SALAAR मूवी जो है वो Postponed होने वाली है। वो रिलीज की तलाश में है कि रिलीज डेट कब होगा, फिल्म का रिलीज कब होने वाला है, नवंबर में होगा, दिसंबर में होगा, 2024 में है, कब होगा। तो दो तरह की कंफ्यूजन है भाई, दो तरह की कंफ्यूजन है। क्या ये Promotion स्ट्रेटेजी है, क्या ये बाकी में Postponed हो रहा है? अगर वाकई में Postponed हो रहा है तो ऑफिशियल अपडेट अभी तक क्यों नहीं आ रहा? इतना सब कुछ हो चुका है तो ऑफिशियल अपडेट ये लोग क्यों नहीं दे रहे हैं? भाई मैं यहाँ पे एक चीज कहना चाहूंगा, मैं आप लोगों की उम्मीद ये नहीं बढ़ा रहा हूं कि 28 सितंबर को हमें लिटरली देखने को मिलेगा बोल करके, क्योंकि देखो बहुत सारी फिल्में ना, जैसे फुकरे 3 का कल ट्रेलर आ गया, 28 सितंबर वहां पे लिखा हुआ है, मतलब 28 सितंबर को वो फिल्म आ रही है। वैसे अराउंड 10 से 12 फिल्म जो है ना एकदम से इधर उधर हो गए हैं SALAAR की वजह से। SALAAR मूवी Postponed हो रहा है, ये बात जब उन लोगों को मतलब उनके कानों में गिरा तो वो लोग अपनी फिल्म की रिलीज डेट को लेकर के इधर उधर कर दिए हैं 10 से 12 फिल्म। तो जरा सोचो यार SALAAR मूवी की कितना फटी पड़ी है सबका, लेकिन मेकर्स को कोई नहीं पड़ा है, कुछ भी नहीं, मेकर्स का जरा भी मूवमेंट नहीं है। ओके, तो गाइस देखो मैं यहाँ पे एक, एक चीज कहना चाहूंगा कि हम जैसे यूट्यूबर जो लोग अपडेट वगैरह देते हैं कि सोशल मीडिया अकाउंट हो गया, कोई भी जो भी कहीं पे भी हमें कोई Postponed की अपडेट जो मिलता है, चलो वो तो कोई वायरल न्यूज से कुछ हो गया है बोल करके हम सोच सकते हैं, लेकिन कोई फिल्म मेकर्स ऐसे ही कोई न्यूज को सुन करके अपनी फिल्म का तो प्रीपोन्ड या फिर Postponed तो नहीं करेगा ना। जैसे कि फुकरे था लास्ट में 2023 के लास्ट में यार, वो आ गया 28 सितंबर को, वो लोग तो ऐसे ही नहीं कर देंगे। तो कहीं ना कहीं तो ये बात सच है, सच है कि सलार मूवी जो है वो Postponed होने वाली है, लेकिन ऑफिशियल अपडेट क्यों नहीं आ रहा? मेकर्स का मूवमेंट क्यों नहीं है? क्या उन लोगों को रिलीज डेट नहीं मिल रहा है इसलिए नहीं दे रहे हैं? भाई अपडेट, अपडेट ये तो दे दो कि सलार जो है वो Postponed हो चुकी है और रिलीज डेट हम बहुत ही जल्द बताएंगे, कुछ कंफर्म तो होगा। आप लोग इतना सस्पेंस क्यों रख रहे हो, इतना कंफ्यूजन क्यों रख रहे हो? अभी तक रिफंड वगैरह का अपडेट भी नहीं आ चुका है। मैं बोला ना ऑफिशियल तरीके से अगर हम जाएंगे, होम्बाले फिल्म्स को डायरेक्टली टारगेट करेंगे कि क्या है सलार का मूवमेंट, तो वहां पे सलार कमिंग सून एंड वही जो फैंडेगो का जो टिकट सोल्ड आउट वगैरह ऑफिशियल का अगर हम डायरेक्टली होम्बाले फिल्म्स को टारगेट करेंगे, फॉलो करेंगे तो। लेकिन बाकी जो बाहरी सोर्सेस है, बाहरी दुनिया जो है, उनको हम देखेंगे तो सलार मूवी ऑलरेडी Postponed हो चुका है। तो भाई बहुत बड़ा कंफ्यूजन है यहाँ पे, बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। और अगर हम रिलीज डेट की बात करें तो भाई ये तो एकदम से वही सनी देओल सर की जैसा ही हो गया कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, कोई भी एक तारीख नहीं टिक रहा है। पहले बताया गया कि नवंबर, फिर बताया गया दिसंबर, अभी बताया जा रहा है कि 2024 संक्रांति के टाइम। <laughs> अगर भाई 2024 संक्रांति के टाइम पे फिल्म को रिलीज करना है तो उस टाइम पे भी तो बहुत बड़ा क्लैश होने वाली है। तो वो डेट कहाँ मुनासिब है, दिसंबर कहाँ मुनासिब है, नवंबर कहाँ मुनासिब है? देखो मैं एक चीज आपको कहना चाहूंगा यार, जब नवंबर की बात हो रही थी ना कि नवंबर के मतलब नवंबर, नवंबर के महीने में वो जो बताया जा रहा था third November, tenth November and the twenty four November, okay, ये जो तीन तारीख बता रहा था, तीन दो तारीख जो बताया जा रहा था, मैं सोच रहा था कि गाइस चलो कोई नहीं, मतलब अभी Postponed Postponed कह करके सलार का माहौल बहुत तगड़ा गर्म है, है ना, मतलब हमेशा ट्रेंडिंग पे है, सबके दिमाग में छाया हुआ है कि सलार मूवी कब आएगा, सलार का रिलीज डेट कब है, है ना, तो वो चल रहा है। तो Postponed Postponed कह करके सितंबर का महीना खत्म हो जाएगा, उसके बाद अक्टूबर में ये लोग आउटपुट वगैरह डेफिनेटली छोड़ने वाले हैं। अगर नवंबर को फिल्म रिलीज हो रही है तो फिर से सलार का माहौल बन जाएगा और नवंबर में फाइनली हमें फिल्म को देखने को मिल जाएगा। तो चलो कोई नहीं, Postponed होने के बाद भी कुछ मजा है जो अच्छा लगेगा, ऊपर से जवान मूवी भी है, हम एंजॉय कर लेंगे, ओके। लेकिन गाइस जब सुनने को मिल रहा है कि 2024, तो गाइस ये क्या होगा, इस तरह का हाइप ये जो है ना, हम खुद निराश हो जाएंगे, हम खुद निराश हो जाएंगे। सलार के मेकर्स को फिर से रिक्रिएट करना पड़ेगा उनके माहौल को, उनकी हाइप को, जो सलार मूवी का जो बन चुका है ना पहले से, वो सारा चीज को क्रिएट करना पड़ेगा इन लोगों को। बहुत प्रॉब्लम होगा, पता नहीं यार क्या कर रहे हैं ये लोग। जरा तो मूवमेंट देना चाहिए, जरा तो। ऊपर से दो दो पार्ट की फिल्म है, अगर फर्स्ट पार्ट का ये हालत है तो सेकंड पार्ट कब आएगी? <laughs> मतलब बहुत बड़ा खतरनाक चीज है यहाँ पे यार, मतलब इतना बड़ा कंफ्यूजन डाल दिया है मेकर्स, कोई भी जरा भी मूवमेंट नहीं, जरा भी मूवमेंट नहीं। देखो मैं आपको कहना चाहूंगा कि यार मेकर्स जो कहते थे ना कि Promotion होता रहे बिना आउटपुट के, बिल्कुल वैसा ही चल रहा है, है ना, कि ये लोग कोई भी इंटरव्यू वगैरह नहीं देंगे, कोई भी आउटपुट वगैरह नहीं देंगे, क्योंकि आउटपुट अगर दे देंगे तो फिल्म का आ, फिल्म रिवील हो जाएगा, फिल्म का गुजबम चला जाएगा, डायरेक्टली फिल्म में ही सब कुछ देंगे, कोई सॉन्ग नहीं छोड़ेंगे, कुछ नहीं छोड़ेंगे, बस Promotion होता रहेगा। अगर उस दृष्टिकोण से हम अगर देखेंगे ना मेरे भाई, तो बिल्कुल वैसा ही चल रहा है। पहले लोग तड़प रहे थे आउटपुट के लिए, है ना, सलार मूवी 28 सितंबर को आ रही है, आप लोग आउटपुट के लिए चल रहे हो, सो गए हो मेकर्स, सो गए हो मेकर्स, है ना, यही नारा चल रहा था कि भाई आउटपुट किधर है, आउटपुट किधर है। लेकिन अभी जो बात पता चल गई है Postponed वाली, और वो सिर्फ बाहरी दुनिया से पता चली है, डायरेक्टली होम्बाले फिल्म्स की तरफ से या फिर मेकर्स की तरफ से डायरेक्टली ऑफिशियल तरीके से नहीं मिली है। तो यहाँ पे दो तरह की बातें हो जाती है कि क्यों ऑफिशियल अपडेट नहीं आ रहा है और क्यों Postponed हो रहा है और रिलीज डेट कब है। तो ये बात को चल करके ना सलार सबके दिमाग में छाया हुआ है। तो Promotion तो हो रहा है, Promotion तो हो रहा है ना। तो अभी देखो सलार की रिलीज डेट के लिए सब लोग तड़प रहे हैं, पहले आउटपुट के लिए तड़प रहे थे, अभी रिलीज डेट के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन ऑफिशियल तरीके से पता नहीं चला है कि वो Postponed हो रहा है या फिर नहीं। क्या पता यार ये लोग झटका दे देंगे क्या 28 सितंबर को रिलीज करके। मैं यहाँ पे सोचता हूं अगर ऐसा कुछ है, अगर ऐसा कुछ है कि ये लोग डायरेक्टली 28 सितंबर को फिर से रिलीज कर देंगे, क्योंकि ऑफिशियल अभी तक नहीं किया है, ऑफिशियल अपडेट जब आएगा तो 28 सितंबर को ही फिल्म आ रही है और कोई चेंजेस नहीं है बोल करके। तो ये जो सारे फिल्म है जो प्रीपोन्ड होकर के, Postponed होकर के इधर उधर पूरा एकदम से बिखर गए हैं, तो ये लोग कहाँ जाएंगे? <laughs> चलो ये तो बहुत कम चांसेस है, ये हमारा सोच है, बस कंफ्यूजन वाला सोच है, देखते हैं क्या हो रहा है। लेकिन मेकर्स ना गाइस, जरा तो मूवमेंट देना चाहिए, जरा तो, मतलब कोई रिलीज डेट नहीं मिल रहा है लेकिन फिर भी ये लोग बोल देना चाहिए कि सलार Postponed हो चुकी है और रिलीज डेट बहुत ही जल्द पता चल जाएगा, है ना, रिलीज डेट के बारे में। जैसे ट्रेलर कमिंग सून बोल करके वो सून उनका दिन में मून दिखने जैसा जैसे हो गया है, बिल्कुल वैसा ये लोग बोल देंगे रिलीज डेट कंफर्म होगा बोल करके जल्दी से, ऐसा कुछ बोल देना चाहिए। लेकिन फिल्म Postponed हो गया बोल करके तो ऑफिशियल कर देना चाहिए ना मेरे भाई। पता नहीं क्या चाह रहे हैं यार लोग। आप लोग को क्या क्या लगता है सलार मूवी कब आनी चाहिए? मेरे हिसाब से तो नहीं यार, कोई भी डेट सही नहीं लग रहा है। 28 सितंबर के अलावा कोई भी डेट सही नहीं लग रहा है। ओके, लेकिन जल्द आ जाए यार, क्योंकि अभी 2024 के खत्म होने तक कोई अच्छा डेट नहीं है, समझ रहे हो आप, कोई अच्छा डेट नहीं है। तो मेरे हिसाब से 28 सितंबर को आ जानी चाहिए या फिर 2023 के अंदर ही आ जाइए, आ जानी चाहिए। नवंबर तक लास्ट हो जाना चाहिए, फिल्म को रिलीज कर दो भाई।
ओके, ऐसा हम सोचते हैं और हम नहीं चाहते। मैं तो स्पेशली मतलब डार्लिंग फैंस की तरफ से मैं यही बोलना चाहता हूँ भाई, देखो 2019 साहो के साथ चला गया, 2022 राधेश्याम के साथ चला गया और 2023 जो है आदि पुरुष जा चुका है। अगर सलार नहीं आया तो गाइस ना 2019, 2022 और 2023 तीनों के तीनों साल लगातार डार्लिंग प्रभास का बेकार हो जाएगा, एकदम से बदनाम हो जाएगा। तो हम नहीं चाहते कि 2024 में ही एक अच्छी फिल्म देखने को मिले, 2023 में ही हमें एक अच्छी फिल्म देखनी है। ये, ये मैं सोचता हूं। अगर आप मुझे एग्री करते हो तो जरूर comment करिएगा। Thanks for watching, have a nice day, take care.